आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन है अपचायी ट्रांसफॉर्मर में NS is greater than NP, NS is less than NP, third option है NS इक्वल NP। अब देखिए तीनों ऑप्शन में से आपको बताना है कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो देखिए इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपचायी ट्रांसफॉर्मर के बारे में नॉलेज होना चाहिए। तो देखिए अपचायी ट्रांसफॉर्मर कहते किसे, सबसे पहले तो हमें ये नॉलेज होना चाहिए। तो देखिए अपचायी ट्रांसफॉर्मर के बारे में बताता हूं मैं आपको। अपचायी ट्रांसफॉर्मर, इसकी डेफिनेशन लिख देता हूं पहले ताकि आपको इसके बारे में नॉलेज हो जाए। एक ऐसा ट्रांसफॉर्मर जो प्रत्यावर्ती वोल्टता को घटा देता है, मतलब कमी घटा देता है तथा द्वितीय कुंडली में द्वितीयक कुंडली में फेरों की संख्या फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या से फेरों की संख्या से कम होती है। देखिए इसका कहने का ये तात्पर्य है कि ये एक ऐसा ट्रांसफॉर्मर है जो प्रत्यावर्ती वोल्टता, ये जो प्रत्यावर्ती वोल्टता दे रखी है उसके मान में ये करता है कमी, और इसमें फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली में प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या से कम होती है। मतलब इसका स्टेटमेंट हम कथन क्या लिख सकते हैं, इसमें लिखेंगे N S N P ये है एन पी मतलब हो गया प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या और एन एस का मतलब हो गया द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या। तो यहाँ पर यह कथन सत्य हो गया। अब देखिए यहाँ पर एक बात और बताई कि ये प्रत्यावर्ती वोल्टता का मान घटा देता है, तो इसमें यही होगा V S less than V P, ये वाली स्थिति होगी इसमें। और जो इसमें स्थिति भिन्न होगी वो क्या होगी वो देखिए, वो होगा कि इस कुंड ट्रांसफॉर्मर में जो द्वितीय कुंडली में धारा का जो मान है वो प्राथमिक कुंडली में धारा के मान से क्या होगा, अधिक होगा। ये अपना इस अकॉर्डिंग क्वेश्चन का जो वैल्यू होगा वो देखिए कौन सा करेक्ट होगा इसमें। N S is greater than N P तो नहीं, ऐसा ऐसा पॉसिबल नहीं है। N S less than N P, तो देखिए ये वाली कंडीशन इसको सेटिस्फाई कर रही है, तो यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर सेकंड होगा वो इसका आंसर होगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।